हेलो स्टूडेंट माइनेम इस मनेस मैं इस वीडियो उपर डेस्क्राइब करने वालों पी एसे बी एनुवल इग्जामनेशन सिस्टम बायलोजी प्रैक्टिकल के बारें बताने वालों स्टुडेंट वीडियो को लाइक, सेयर और यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें लेर्स स्टार्ट दा वीडियो नोट ओल कोस्चन आर कंपल्सरी सभी प्रशन के उत्तर देना अनिवार यह है उसके बाद आपको नेस्ट कोस्चन है कोस्चन नमबर टू यह थ्री मार्क्स के लिए कोस्चन नमबर थ्री यह भी आपका थ्री मार्क्स का है इसमें आपको कांच की स्लाइट पर पोसक के माध्यम से पराकणों के अंकुरन को दिखाने के लिए एक अईस्थाई स्लाइट तयार कीजिए एक नमांकीत आरेक बनाईए और परिनामों को परिक्षक को दिखाईए थ्री मार्क्स के कोस्चन है फिर कोस्चन नमबर फूर ये भी थ्री मार्क्स का है इसमें आपको बोला गया है इदेन्टिफाई दस्लाइड ए गिव वन रिजन फॉर आइदेन्टिफिकेशन अल्सो ड्रो अ लेबल डायग्राम वन प्लस वन प्लस वन याने के थ्री मार्क्स का है कोस्चन नमबर फॉर आइदेन्टिफाई दस्लाइड बी नेम दर डिसेज इट कोसेज राइड डाउन एनी टू सिम्टम्स अप दर डिसेज नेस्ट कोस्चन पॉदो की समागरी सी की पहचान करें इसके अनुकुलन पर टिप पनें करें इडेन्टिफाई दा प्लांट मटेरियल सी कमेंट अपोन इड्स एडॉप्टेशन कोस्चन नमबर सेवेन है इसमें आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट के लिए टू मार्क्स वाइवा बेस ओन प्रोजेक्ट टू मार्क्स का उसके बाद आपका नेस्ट है कोस्चन नमबर एट यहां से आप देख सकते हैं कोस्चन नमबर एट पर आपको प्रैक्टिकल रिकॉर्ट टू मार्क्स का वाइवा बेस ओन एक्सपरिमेंट इसके लिए टू मार्क्स प्रैक्टिकल रिकॉर्ट के लिए दो नमबर प्रयोगों के अधार पर मौखिक परिच्छा के रिए दो अंक 25 अंकों का पुर्णांक है इसमें भी आपको 33% मार्क्स कमपल्सरी है लाना तो ये आपका बायलोजी का प्रैक्टिकल क्वेस्टन पेपर है सिमलर पैटन के कॉर्डिंग अधर आपके जो बैचेस है उसमें भी इसी तरह के कॉस्चन्स आएंगे लेकिन पैटन के कॉर्डिंग डिफरेंट कॉस्चन्स होंगे थैंक यू सो मच